दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें जिससे आने वाली वीडियो की इंफोर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी वो भी मुफ्त में दोस्तो आज इस वीडियो में हम जाने वाले हैं गर्मियों में निम्वू पानी के सेवन से आपको क्या फाइदे हो सकते हैं दोस्तो निम्बू पानी का नियमित सेवन करने से शरीर की इम्मिनिटी बढ़ जाती है साथी पाचन प्रिक्रिया में भी सुधार होता है निम्बू पानी का नियमित 7 करने से शरीर का pH मान भी संतुलित बना रहता है साइट्रस फलो में विटामिन C की भरपूर मात्रा होती है और इससे शरीर पर हानिकारक किर्णों जैसे पराबेंगनी का प्रभाव नहीं पड़ता है विटामिन C के 7 से रिदय रोग होने का खत्रा काफी कम हो जाता है और दोरा आधी पढ़ने की संभावना कम होती है तो चलिए जान लेते हैं कि निम्बू पानी के क्या फाइदे होते हैं और यह आपको क्या फाइदे दे सकते हैं पहला दोस्तों कीडिनी में पथरी नहीं होती है दोस्तों निम्बू पानी में पोटिशम होता है जो कीडिनी में पथरी का निर्मान होने से रोग देता है जोगी इसमें साइट्रस लेवल ज्यादा होता है तो पथरी नहीं बन पाती है सेकंडे दोस्तों ये immunity boost करता है निम्बू में lymphatic pricrya को बढ़ाने का गुण होता है जो immunity को बढ़ाती है थर्डे दोस्तों ये भूग को कम करता है और वजन गिराता है निम्बू के रस्प में persitin होता है जो भूग में कमी ला देता है और भूग पर नियंतरन ला देता है फुर्थे दोस्तों गोल ब्लेडर में दर्द की संभावना कम होती है निम्बू का रस्प पिने से गोल ब्लेडर में होने वाला दर्द सही हो जाता है फिफ्थे दोस्तों सर्दी और फ्लू से बचाता है अगर आपको सर्दी और फ्लू होता है तो आप निमबू के रस का 7 करें इससे काफी आराम मिलता है नक्ष्ट दोस्तों फूट्बॉर्ण वीमारी में ये फाइदे बन होता है जिन लोगों को फूट्बॉर्ण वीमारी होती है वो निम्बू के जूस का 7 अवश्य करें इससे उनकी समस्या ठीक हो जाती है और आखरिये दोस्तों सूजन में निम्बू पानी का काफी फाइदा होता है निम्बू में एंटी इंफ्लामेंटरी गुण होते हैं जो सूजन को दूर बगाने में साहयक होते हैं इसके 7 से शेरिका पी एच मान संतुलिद रहता है जिससे सूजन की समस्याद दूर होती है तो दोस्तों ये है निम्बू पानी पीने के कुछ फाइदें उम्मीदें आपको ये जानकारी पसंद आई होगी अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारा चैनल आप जरूर सस्क्राइब करें धन्यवाद